Hello friends, welcome to my channel. आज हम करने वाले हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि होंगे इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम पर बेस्ड। आज इसका हम पार्ट वन करेंगे और ये क्वेश्चंस आपके जितने भी इंश्योरेंस सेक्टर से रिलेटेड एग्ज़ाम्स आते हैं या फिर कुछ बैंकिंग से रिलेटेड भी एग्ज़ाम्स आते हैं उनमें हेल्पफुल होने वाले हैं। बेसिक क्वेश्चंस होंगे। चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, Ministry of Finance is an important ministry within the government of India, it concerns itself with. अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि भारत सरकार में जो वित्त मंत्रालय है, फाइनेंस मिनिस्ट्री, उसके इम्पॉर्टेंट काम क्या होंगे। जो नीचे ऑप्शंस दी गई हैं, हमें जो इम्पॉर्टेंट काम रहेंगे फाइनेंस मिनिस्ट्री के वो सही ऑप्शन चूज करनी है। तो चलिए ऑप्शन चेक करते हैं। ये है taxation, financial legislation, financial institutions and all of above. तो देखिए पहली ऑप्शन है रिलेट कर रही है टैक्स से, मीन्स जो टैक्सेस काटे जाते हैं। फाइनेंशियल लेजिस्लेशन का मतलब होता है वित्तीय कानून, और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आ गए जो भी वित्त मंत्रालय से या वित्त से रिलेटेड, वित्तीय मीन्स संस्थान हो गए, इनमें आ जाते हैं banks, then insurance companies, mortgage companies, then अलग अलग तरह के क्रेडिट यूनियंस वगैरह। तो ये सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं। अब देखिए जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है उनके अंडर ये तीनों ही काम आ जाते हैं, टैक्सेस से रिलेटेड भी, फाइनेंशियल लेजिस्लेशन और इंस्टीट्यूशंस। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है option D, means all of above. चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, इसमें पूछा गया है कि आपको बताना है जो GNP means gross national product रहता है वो किसके बराबर होगा। तो देखिए जीएनपी जिसका फुल फॉर्म है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, देखिए इसका जो फॉर्मूला होता है ना वो आपको याद रखना है कि जीएनपी का फॉर्मूला होता है GDP plus net property income from abroad. देखिए GDP means gross domestic product plus net property income from abroad, इन दोनों को जब जोड़ दिया जाता है तो वो बन जाता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। तो इसलिए जीएनपी का फॉर्मूला हो गया GDP plus net property income from the abroad. तो ढूंढिए कौन सी ऑप्शन सही है। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी। अब देखो बच्चों, इस क्वेश्चन में ना हमने दो शब्द पढ़े, एक था जीडीपी और एक था जीएनपी। अब हमें ये भी पता होना चाहिए कि जीडीपी और जीएनपी होते क्या हैं। देखिए सबसे पहले तो हम जीडीपी की बात करते हैं। जीडीपी है value of the finished domestic goods and services produced within the nation's border. देखो ये बेसिकली हो गया जो भी एक देश के अंदर डोमेस्टिक गुड्स और सर्विसेज बन रही हैं उनकी जो वैल्यू हो जाएगी ना एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड, मीन्स एक साल के दौरान एक देश में जितना भी सामान बन रहा है, सर्विसेज डेवलप हो रही हैं, उनसे जो बेनिफिट मिल रहा है, उनसे जो पैसा कमाया जा रहा है, वो होगी जीडीपी। और जीडीपी का जो फॉर्मूला होगा ना, ये होता है क्यू इंटू पी, जिसमें जो क्यू है ये है total quantity of final goods and services, means एक साल के दौरान कितना सामान और सर्विसेज जो है वो बनी है, इंटू पी। पी होता है price of final goods and services, मतलब उनका जो भी वो सामान जितना भी बना है इंटू उन, उनका जितना भी प्राइस है, ठीक है ना, तो वो हो जाएगी जीडीपी। अब जो दूसरा है वो है GNP. GNP means gross national product. So this GNP is the value of all the finished goods and services owned by country's citizens, whether or not those goods are produced in that country. तो देखो इसका मतलब क्या हुआ कि एक देश के नागरिक जो भी सर्विसेज या फिर फिनिश्ड गुड्स पैदा कर रहे हैं, बना रहे हैं, और उनसे जो पैसा अर्न हो रहा है, पैसा आ रहा है, है ना, चाहे वो उस कंट्री में बना है चाहे फिर नहीं बना है, तो उस वैल्यू ऑफ मनी को क्या कहा जाएगा, उसे कहा जाएगा जीएनपी। और इसका फॉर्मूला अभी हम लास्ट क्वेश्चन में करके आए हैं, तो क्या था इसका formula, GDP plus net property income from abroad. देखो अब इसी से पता चल गया जीडीपी तो क्या आ गया, जो कि भारत में रहने वाले नागरिकों के द्वारा, अ, अपना काम करके स-, सामान बना के या प्रोडक्शन करके जो पैसा अर्न किया गया, और प्रॉपर्टी इनकम फ्रॉम अब्रॉड क्या हो गई, जो एनआरआईज के द्वारा हो गया, है ना। तो इन दोनों को जोड़ दिया जाएगा तो वो हो गया हमारा जीएनपी। चलिए अब है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है net national product equals to, आपको बताना है कि एनएनपी, एनएनपी की फुल फॉर्म क्या है, नेट नेशनल प्रोडक्ट जो है वो किसके बराबर रहता है। देखिए जो नेट नेशनल प्रोडक्ट है ना, इसका फॉर्मूला होता है gross national product minus depreciation. अब देखिए लास्ट क्वेश्चन में हमने जीएनपी के बारे में जाना कि जीएनपी क्या है। अब उस जीएनपी में से अगर हम डेप्रिशिएशन को माइनस कर देते हैं तो हमें वैल्यू मिलती है नेट नेशनल प्रोडक्ट की। अब देखिए जीएनपी, जीएनपी अभी हमने समझ गए। अब इसमें से आपने क्या माइनस किया, डेप्रिशिएशन। डेप्रिशिएशन बेसिकली होता है वियर एंड टीयर of the produced goods. Means एक प्रकार से जो हमने अभी सामान बनाया है उसमें कुछ टूट फूट भी हो जाती है ना, थोड़ा बहुत नुकसान हो जाता है, तो जीएनपी में से उस नुकसान को, डेप्रिसिएशन को माइनस कर दीजिए तो उससे हमें नेट नेशनल प्रोडक्ट मिल जाएगा, एनएनपी की वैल्यू मिल जाएगी। तो ढूंढिए कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखिए इसका जो राइट ऑप्शन आ रहा है वो ऑप्शन डी है, जिसमें दिया गया है gross national product minus depreciation. तो ये डी जो है इसका राइट आंसर आ जाएगा। चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है रियल नेशनल इनकम मेजर्स। अब देखिए जो रियल नेशनल इनकम होती है वो क्या मेजर करेगी, उसमें क्या-क्या आएगा। ठीक है, ऑप्शंस दी गई हैं nominal national income adjusted for population change, nominal national income adjusted for unemployment and तीसरी ऑप्शन दी गई है nominal national income adjusted for inflation और लास्ट दी गई है nominal national income adjusted for exchange rates. तो देखिए जो रियल नेशनल इनकम होती है ना, ये बेसिकली मेजर करती है nominal national income adjusted for inflation. Means महंगाई के हिसाब से जो नॉमिनल नेशनल इनकम है उसे एडजस्ट किया जाता है और उससे फिर हमें मिलती है रियल नेशनल इनकम की वैल्यू। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है जीडीपी मेजर्स। आपको बताना है कि जो जीडीपी है ना, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये क्या मेजर करता है। ऑप्शंस दी गई हैं a country's income, country's wealth, consumer spending and net trade income. तो देखिए जो जीडीपी है ना, ये एक देश की जो इनकम है ना उसको मेजर करती है, क्योंकि ये है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मीन्स एक देश में कितनी प्रोडक्शन की जा रही है, ठीक है ना, जितनी प्रोडक्शन होगी उसी से उस कंट्री की इनकम का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो ऑप्शन ए जो है ये राइट आंसर आएगा, क्योंकि जो जीडीपी है ये एक कंट्री की इनकम को मेजर करता है। अब आपके लिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ना, इसमें पूछा गया है FDI is an acronym that stands for. देखिए आपको जो एफडीआई वर्ड है ना, इसकी फुल फॉर्म बतानी है। तो एफडीआई की जो फुल फॉर्म है, यहाँ पे ऑप्शन दी गई हैं federation of direct investors, federal diversification initiative, foreign direct investment and formal direct internationalisation. तो देखिए जो एफडीआई की फुल फॉर्म है वो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो ऑप्शन सी जो है ये राइट आंसर आ जाएगा आपके क्वेश्चन का। देखिए जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, जिसे हम एफडीआई भी कहते हैं, ये बेसिकली एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है जिसमें क्या होता है कि दूसरे देश के जो बिजनेसमैन है ना, वो आके हमारे देश में इन्वेस्ट करते हैं और जिस भी कंपनी में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया होता है उनका कंट्रोल उस कंपनी पर रहता है। तो इसे foreign direct investment means FDI कहा जाता है। चलिए अब है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन।
A debt which is irrecoverable and is therefore written off as a loss in the accounts of an institution or bank is known as dash. आपको बताना है कि ऐसे कर्जे को क्या कहा जाएगा जिसकी रिकवरी नहीं हो पाई है, मीन्स वापस नहीं आया है वो, और किसी भी बैंक या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अकाउंट में उसे नुकसान की तरह दर्शाया जाता है। तो ऑप्शंस दी गई हैं एक्सटर्नल डेप्ट, गुड डेप्ट, बैड डेप्ट और इंटरनल डेप्ट। तो देखिए ऐसे डेप्ट को ना बैड डेप्ट कहा जाता है क्योंकि ये किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फिर बैंक के लिए नुकसान ही है, क्योंकि इन्होंने कर्जा दिया पर इस कर्जे को वापस जो है रिकवर नहीं किया जा सका या इसे वापस नहीं आया ये, है ना। तो ऐसे डेप्ट को क्या कहेंगे, बैड डेप्ट कहेंगे। Option C is the right answer. अब है आपका next question, which of the following institution publish the report of world investment report. आपको बताना है उस इंस्टीट्यूशन का नाम जो कि वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट को हर साल पब्लिश करता है। ऑप्शंस दी गई हैं world bank, IMF, UNCTAD और डब्ल्यूटीओ। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option C UNCTAD, जिसकी फुल फॉर्म है United Nations Conference for Trade and Development. आपको इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है। तो देखिए ये जो UNCTAD है ये हर साल वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जो है वो छापती है, ठीक है। चलिए अब है हमारा next question, which one of the following countries has highest share in world export among the Asian countries. आपको बताना है उस देश का नाम जो कि वर्ल्ड में एशियन कंट्रीज में से है और सबसे ज़्यादा सामान जो है एक्सपोर्ट करती है। एक्सपोर्ट करने का मतलब क्या हो गया, अपने देश में सामान बना के बाहर के देशों में उसे भेजना, ठीक है ना। तो ऑप्शंस दी गई हैं South Korea, Singapore, India and China. I think इसका आंसर हम सभी को पता होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी मीन्स चाइना, क्योंकि देखिए चाइना जो है ये अपने देश में बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं और फिर उसे दूसरे देशों में जो है बेच देते हैं, सामान एक्सपोर्ट करते हैं। तो option D is the right answer. अब है next question, what is the mainstay of Indian economy. आपको बताना है कि जो भारत की अर्थव्यवस्था है उसमें सबसे बड़ा रोल कौन प्ले कर रहा है, जो नीचे ऑप्शंस दी गई हैं उनमें से।
ऑप्शंस है मैन्युफैक्चरिंग, बिजनेस, पब्लिक सेक्टर और एग्रीकल्चर। तो देखिए जो ऑप्शंस दी गई हैं इनके हिसाब से जो इंडियन इकोनॉमी में मेन स्टे है, सबसे बड़ा रोल प्ले कर रहा है इंडियन इकोनॉमी को ग्रो अप करने के लिए, वो है ऑप्शन डी मीन्स एग्रीकल्चर। अब है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है the data of estimation of India's national income is issued by. आपको बताना है कि भारत की जो नेशनल इनकम है, राष्ट्रीय इनकम रहेगी, उसका जो डेटा रहता है ना, उसकी जो एस्टिमेशन वगैरह है, है ना, वो कौन इशू करता है, किसके द्वारा वो इशू की जाती है। तो ऑप्शंस है planning commission, national data centre, central statistical organisation और लास्ट ऑप्शन दी गई है नन ऑफ अबव। तो देखिए जो data for estimation of India's national income है, मीन्स भारत की जो नेशनल इनकम है, राष्ट्रीय इनकम है, उसका जो एस्टिमेटेड डाटा है वो दिया जाता है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, जिसे कि हम शॉर्ट फॉर्म में सी एस ओ भी कह देते हैं, उसके द्वारा। तो option C is the right answer. अब है आपका next question, the most important source of capital formulation in India has been dash. आपको बताना है कि भारत में पूंजी संचय मीन्स कैपिटल फॉर्मेशन का सबसे बड़ा सोर्स क्या है। ऑप्शंस दी गई हैं household savings, public sector savings, government revenue surplus और कॉरपोरेट सेविंग्स। तो देखिए हमारे देश में ना पूंजी संचय मीन्स कैपिटल फॉर्मुलेशन का जो सबसे बड़ा और सबसे इम्पोर्टेंट सोर्स है वो है हाउस होल्ड सेविंग्स। ठीक है, तो ऑप्शन ए जो है ये आएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। चलिए अब है next question, which of the following is not a method of estimating the national income. आपको बताना है कि किसी भी राष्ट्र में जो राष्ट्रीय इनकम, नेशनल इनकम रहती है ना, उसे एस्टिमेट करने का सही तरीका इनमें से क्या नहीं है। ऑप्शंस दी गई हैं income method, value added method, expenditure method और एक्सपोर्ट इंपोर्ट मेथड। तो देखिए जो ऑप्शन डी है मीन्स एक्सपोर्ट इंपोर्ट मेथड है ना, ये सही वे नहीं है राष्ट्रीय आय को एस्टिमेट करने का, तो इसलिए option D is the right answer of this question. अब नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है following are the features of under development in India. आपको बताना है कि भारत में जो अंडर डेवलपमेंट है, अंडर डेवलपमेंट का मतलब क्या हो गया, अल्प विकास। तो देखिए अंडर डेवलपमेंट के फीचर्स हमें बताने हैं। ऑप्शंस चेक करते हैं। Majority of people depend on the agriculture, means बहुत सारे लोग जो हैं वो कृषि पर ही डिपेंडेंट हैं।
Low per income, per capita income means per capita income low है। और तीसरी ऑप्शन दी गई है इंसिडेंस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट मीन्स बेरोजगारी काफ़ी है हमारे देश में। और चौथी ऑप्शन दी गई है, लास्ट ऑप्शन दी गई है ऑल ऑफ अबव। तो देखिए जो अंडर डेवलपमेंट के फीचर्स हैं ना भारत में, वो तीनों ही आ जाते हैं, ऑप्शन ए, बी और सी। इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, इसमें पूछा गया है following are the features of mixed economy in India. आपको बताना है कि भारत में ना जो एक प्रकार की मिक्स्ड इकोनॉमी है ना, मिक्स्ड इकोनॉमी का मतलब क्या होता है कि जो भारत की इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था है, वो कई चीज़ों पर डिपेंडेंट है, है ना। तो आपको बताना है कि जो मिक्स्ड इकोनॉमी के फीचर्स हैं ना वो क्या होंगे। ऑप्शंस चेक करते हैं। Existence of private and public sector means Bharat में प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर दोनों हैं। Dominant role of public sector means जो पब्लिक सेक्टर है उसका एक ज़्यादा प्रभावी रोल है। डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग, प्लानिंग जो है वो डिसेंट्रलाइज्ड है। और ऑप्शन डी दी गई है ऑल ऑफ अबव। तो देखिए जो मिक्स्ड इकोनॉमी के फीचर्स हैं ना वो तीनों ही आ जाते हैं, मीन्स ए, बी और C. Means existence of private and public sector, then dominant role of public sector और डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग। तो इसलिए इस क्वेश्चन का ना जो राइट आंसर है वो आ जाएगा आपका option D means all of above. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, इसमें पूछा गया है following are the roles of agriculture in India. आपको बताना है कि भारत में एग्रीकल्चर मीन्स कृषि के क्या-क्या रोल्स हैं। ऑप्शंस दी गई हैं providing employment means employment provide करता है, contributing to national income, national income में भी ये कंट्रीब्यूट करता है, सपोर्टिंग इंडस्ट्री, और जो इंडस्ट्री है देखिए जो फूड इंडस्ट्री जितनी भी है उसे तो एग्रीकल्चर ही सपोर्ट करता है ना। और ऑप्शन डी दी गई है ऑल ऑफ अबव। तो देखिए जो एग्रीकल्चर का रोल है भारत में वो ए, बी और सी तीनों ही आ जाएगा, इसलिए option D is the right answer of this question. Now next question is industrial sector depend on the agriculture because. अब देखिए जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है ना वो एग्रीकल्चर पर किस प्रकार डिपेंड है, आपको बताना है ऑप्शंस पढ़ के। Agriculture provide food grains to industrial work. देखिए जो एग्रीकल्चर है, कृषि से फूड ग्रेन्स जो हैं वो इंडस्ट्रियल वर्क में मिलता है। Then agriculture supply raw material to industries, बिल्कुल सही, जो एग्रीकल्चर है ना वहीं से तो रॉ मटेरियल जो है अलग अलग तरह की इंडस्ट्रीज़ को सप्लाई किया जाता है। रॉ मटेरियल का मतलब क्या हो गया, कच्चा सामान, है ना। अब देखिए जैसे सपोज हम कह सकते हैं कि कपड़ा इंडस्ट्री है, कॉटन इंडस्ट्री है, तो जो कॉटन है सारी वो कहाँ से जाती है, एग्रीकल्चर से ही जाती है। फिर ऑप्शन सी दी गई है agriculture sector provide market for the industrial products. Yes, तो जो एग्रीकल्चर सेक्टर है ना, जितने भी इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स हैं उनकी मार्केट, उनको मार्केट प्रोवाइड करती है। अब देखिए जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जैसे जो मैकेनिकल इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे अलग-अलग तरह के एग्रीकल्चर के सामान बनते हैं, तो क्या है एग्रीकल्चर में जो यूज़ होने वाले सामान हैं वो कहाँ से इंडस्ट्रीज से परचेज़ किए जा रहे हैं। इस तरह से एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो मार्केट भी प्रोवाइड कर रही है इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट को। तो इसलिए इस क्वेश्चन का ना जो राइट आंसर है वो डी आ जाएगा, क्योंकि इसमें दिया गया है ऑल ऑफ अबव। तो ए, बी और सी तीनों ही ऑप्शन सही हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है as per C S O classification which of the following doesn't fall under finance and real estate category. आपको बताना है कि जो सी एस ओ की क्लासिफिकेशन रहती है, अब सी एस ओ याद है ना क्या होता है, सी एस ओ है सेंट्रल स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन। इसकी जो क्लासिफिकेशन है उसके हिसाब से आपको बताना है कि कौन सा ऐसा सेक्टर है जो नीचे दी गई ऑप्शंस हैं उनमें से कौन सी ऐसी ऑप्शन है जो कि फाइनेंस और रियल एस्टेट की जो कैटेगरी है उसमें फॉल नहीं करेगी। ऑप्शंस हैं banking, construction, insurance and real estate. अब देखिए इन्होंने कहा कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि फाइनेंस और रियल एस्टेट कैटेगरी में फॉल नहीं कर रही है, तो वो आ जाएगी ऑप्शन बी मीन्स कंस्ट्रक्शन, क्योंकि जो कंस्ट्रक्शन है वो ना तो फाइनेंस में आएगी ना रियल एस्टेट में आएगी, ठीक है, तो इसलिए option B is the right answer. अब है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में पूछा गया है the most appropriate measure of a country's economic growth is dash. आपको बताना है कि किसी भी देश की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है ना उसका जो सबसे सही तरीका है उसको नापने का वो क्या है। मीन्स किसी भी देश की इकोनॉमिक ग्रोथ को आप एकदम एग्जैक्ट अगर नापना चाहो तो कैसे नाप सकते हो। ऑप्शंस हैं GDP, NDP, per capita real income and GNP. तो देखिए जो एकदम अप्रोप्रिएट मेथड है या अप्रोप्रिएट मेजर है ना किसी भी देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट या इकोनॉमिक ग्रोथ को हम कह सकते हैं नापने का, वो है option C means per capita real income. अब ये जो पर कैपिटा इनकम है ना इसका मतलब क्या होता है ये भी जान लेते हैं। देखिए पर कैपिटा इनकम का मतलब होता है कि किसी भी देश में रहने वाले जो नागरिक हैं, व्यक्ति हैं, उनकी औसतन आय जो है उसे पर कैपिटा इनकम कहा जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the largest proportion of national income comes from. अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि देश की जो इनकम है, मीन्स जो नेशनल इनकम है, उसका सबसे बड़ा भाग जो है वो कहाँ से आएगा। ऑप्शंस हैं public sector, private sector, local sector, none of above. तो देखिए नेशनल इनकम का जो सबसे बड़ा भाग है, लार्जेस्ट प्रोपोर्शन है, वो आता है कहाँ से, प्राइवेट सेक्टर से। तो ऑप्शन बी जो है वो है right answer of this question. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, I think इसका आंसर आप लोगों को आता है। क्वेश्चन है, it is deducted from GNP to get NNP. अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि वो क्या होता है जिसे जीएनपी में से डिडक्ट कर दिया जाता है या माइनस कर दिया जाता है और उससे हमें मिलती है किसकी वैल्यू, एनएनपी की। तो ऑप्शंस हैं indirect taxes, depreciation, direct taxes and transfer payment. तो देखिए अभी हम पीछे करके आए हैं, एनएनपी का फॉर्मूला क्या था, जीएनपी में से, अ, डेप्रिसिएशन डिडक्ट कर दीजिए, माइनस कर दीजिए, हमें मिल जाएगा क्या, एनएनपी। तो option B is the right answer. Now the next question is which is largest figure. देखिए नीचे कुछ फिगर्स दिए गए हैं और आपको बताना है कि इनमें सबसे बड़ा कौन सा होता है। ऑप्शंस हैं एनएनपी, जीएनपी, डीपीआई और पीआई। तो देखिए इनमें ना जो सबसे लार्जेस्ट फिगर है ना वो होता है जीएनपी, जिसकी फुल फॉर्म है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। बेसिकली जो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट है ना, ये क्या होता है, ये होता है GDP plus net property income from the abroad. तो जो सारी ऑप्शंस हैं इनमें से जो लार्जेस्ट वैल्यू आएगी वो किसकी होएगी, जीएनपी की। तो option B is the right answer of this question. चलिए अब है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि it is not included in the estimation of the national income. आपको बताना है कि वो कौन सी ऑप्शन आएगी जिसे कि किसी भी देश की जो नेशनल इनकम रहती है ना उसके एस्टिमेशन में इंक्लूड नहीं किया जाता है। तो ऑप्शंस हैं illegal income, services of housewife, imports और ऑप्शन डी दी गई है ऑल आर नॉट इंक्लूडेड। तो देखिए किसी भी देश की जो नेशनल इनकम होगी, राष्ट्रीय आय रहेगी ना, उसकी जब एस्टिमेशन की जाती है तो ना तो इलीगल मीन्स जो गलत तरीके से कमाया गया धन है उसे, या फिर जो हाउस वाइफ्स, अ, सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं, काम करती हैं उसे, और जो इम्पोर्ट्स है उसे नहीं, अ, मीन्स इन, इंक्लूड किया जाता है ना। तो इसलिए जो ऑप्शन डी है वो राइट आंसर आएगा, क्योंकि ये तीनों ही चीज़ें इंक्लूड नहीं की जाती हैं नेशनल इनकम की एस्टिमेशन करते हुए। तो option D is the right answer. चलिए अब है नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया है a country is poor if it has. अब देखिए कि कोई भी देश जो है ना वो गरीब कब कहलाएगा। ऑप्शंस चेक करते हैं। Less production of goods per capita, less amount of gold, less amount of foreign currency and less exports. देखिए अगर किसी भी देश में ना less production of goods per capita है तभी वो देश जो है वो गरीब कहलाएगा। Option A is the right answer of this question. अब है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। Which of the following would increase the level of national income. आपको बताना है कि वो कौन सी ऑप्शन है जिसकी हेल्प से नेशनल इनकम के लेवल को बढ़ाया जा सकता है। ऑप्शंस हैं increase in taxation means taxation बढ़ा के, then reduction in government spendings जो गवर्नमेंट के खर्चे होते हैं उनमें कमी करके, reduction in consumer spending means जो कंज्यूमर का खर्चा है उसे कम करके, और लास्ट जो ऑप्शन दी गई है ना इसमें कहा गया है an increase in exports means अगर हम एक्सपोर्ट जो देश से बाहर हम सामान भेजते हैं अगर एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाए तो नेशनल इनकम को बढ़ाया जा सकता है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, क्योंकि अगर एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाए तो नेशनल इनकम के लेवल को बढ़ाया जा सकता है, इसलिए option D is the right answer. Thanks for watching the video and best of luck.